नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों वजन कम करना एक बहुत ही मुश्किल काम है ऐसे में आपको नजाने क्या क्या जतन करने पड़ते है एक्सरसाइस से लेकर डाइट और डाइट में अपनी सारी मन पसंद चीजों को त्यागना पड़ता है वजन कम करने के लिए आपको सारी चटपटी और उन टेस्टी चीजों से दूर रहना पड़ता है जो आपका मन हर समय ललचाती रहती है लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिनकी मदद से आप टेस्टी खाना भी खा सकते हैं और वजन भी कम कर सकते हैं शरीर पर अतिरिक्त वजन यानि मोटापा, कार्डियो वैस्किलर डिजीज जैसी कई स्वास्थे संबंधी समस्याओं का कारण बनता है और प्रतिरक्षा प्रणाली को कम जोर करता है यदि आप भी वजन कम करना चाहते हैं और स्वादिष्ट भोजन की तलाश कर रहे हैं तो हम आपको आज कुछ ऐसे टेस्टी संड्विचेज बनाना सिखाएंगे जो टेस्टी भी है और आपका वजन कम करने में आपकी मदद भी कर सकते हैं पीनट बटर और बनाना सैंड्विच वजन घटाने के दौरान बहुत फाइदिमंद होता है पीनट बटर प्रोटीन का अच्छा स्त्रोथ है और केले में हेल्दी काप्स होते हैं इसके अलावा सैंड्विच में केवल 400 क्यालिरीज ही होती हैं टूना सैलिट टोस्ट ये सांड्विच दोपहर के भोजन के लिए लाबकारी होता है और लंबे समय तक आपका पेट भी भरा रखता है ये सांड्विच साबुत अनाज की रोटी टूना सलाद सलाद के पत्ते और मेयोनीज से बनता है ये सांड्विच शरीर को मात्रा में प्रोटीन प्रदान करता है और इसमें केवल 420 कालोरीज ही होती है चलिए अब बात करते हैं बेरी और आलमंड बटर सांविच के बारे में ये सांविच कई स्वास्थिला प्रदान करता है बेरी में आंटियोक्सिडेंट गुण होते हैं और आलमंड बटर सांड्विच एक अच्छा ऑप्शन है इस सांड्विच को बनानी के लिए आपको साबुत अनाज की रोठी चाहिए एक मीडियम बैंगन कटा हुआ माजरेला जैतून का तेल पालक और कटा हुआ टमाटर इस सांड्विच में केवल 410 कैलरीज ही होती हैं अब बात करते हैं ग 300 कैलरीज होती हैं इसमें आपको ब्राउन ब्रेट लेनी है और उस पर ग्रीन चीज लगाना है और उसके साथ थोड़ा सा मश्रूम लगा कर अपना सांड्विच तयार कर सकती हैं तो दोस्तों अगर आप भी टेस्टी तरीके से अपना वजन कम करना चाहते हैं तो हमारे ब शेर जरूर करें